Hlo friends, good morning to all of you. Friends, आज हम अपने इस वीडियो में बात करने वाले हैं Homonyms के बारे में। हम जानेंगे Homonyms क्या होता है, Homonyms का definition, example with proper explanation. तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फ्रेंड्स, मैं Aditya Gupta स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने channel GK&GS Update पे। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें अपने टॉपिक यानी कि Homonyms के बारे में, तो सबसे पहले हम बात करेंगे Homonyms के definition के बारे में, जो कि है the words which have same spelling, same pronunciation but have different meaning is called homonyms. यानी कि ऐसे इंग्लिश के वर्ड जिसका स्पेलिंग सेम हो, प्रोनाउंसिएशन यानी कि उच्चारण भी सही हो, सेम हो, लेकिन उसका हिंदी में अर्थ अलग हो, उसे हम Homonyms कहते हैं। जैसे कि हम बात करें अगर एग्जाम्पल की, तो सबसे पहले हम एग्जाम्पल लेंगे। एक इंग्लिश वर्ड है वॉच। वॉच का फ्रेंड्स दो मीनिंग है। अगर हम पहले मीनिंग की बात करें फ्रेंड्स, वॉच मतलब होता है देखना, W A T C H, watch, watch means देखना। लेकिन एक दूसरा होता है same spelling W A T C H, but उसका हिंदी मीनिंग अलग है, जिसको हम कहते हैं वॉच मतलब घड़ी। तो फ्रेंड्स, ये उम्मीद आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा, टॉपिक क्लियर हो गया होगा, इंटरेस्टिंग टॉपिक था। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।